Hi everyone, this is Vipul Agarwal, आपका एजुकेटर। स्वागत करता हूं आपका science and fun पर। तो बच्चों, हमने अपने business studies के लास्ट लेक्चर में स्टार्ट करा था हमारा business studies का चैप्टर नंबर थ्री, जो कि था private, public and global enterprises. तो बच्चों, हमने लास्ट लेक्चर में सीखा था कि किस तरीके से Private एंड Private sector को और ग्लोबल सेक्टर को जगह मिली हमारी इंडियन इकोनॉमी में, क्या वो रीजंस थे, क्या वो पॉलिसीज़ थी जिनके फेल होने की वजह से गवर्नमेंट को मजबूर होना पड़ा प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, लिबरलाइजेशन लाने पर। ठीक है, तो हम लोगों ने देखा था, हम लोगों ने Private sector और public sector दो पार्ट्स में इंडियन इकोनॉमी को डिवाइड करा था, जिसमें से हमने Private sector जो था अपने लास्ट चैप्टर में पढ़ लिया था। इस चैप्टर में हम लोग अपना public sector पढ़ रहे हैं। तो बच्चों, हमने देखा था public sectors are divided into three types of organisation. पहला था departmental undertaking, दूसरा था हमारा स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन, तीसरा था ग्लोबल सॉरी गवर्नमेंट कंपनीज। तो बच्चों, हमने लास्ट लेक्चर में कवर कर लिया था हमारा departmental undertaking. तो इस लेक्चर में आगे के हम लोग ऑर्गेनाइजेशन को कवर करते हैं, जो कि थी हमारी statutory corporation, government companies, global enterprises. आइए चलो बच्चों देखते हैं कि वो क्या होता है। सेकंड जो है हमारा वो है बच्चों स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन। स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन क्या होता है? स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन ध्यान से देखो। अगर हम लोग बच्चों departmental undertaking को पढ़ रहे थे ना, departmental undertaking में हमने एक चीज़ देखी थी कि departmental undertakings are governed by the ministries, they are treated as an department of the ministry. वो क्या होते हैं? मिनिस्ट्री के डिपार्टमेंट ही तो होते हैं भाई। हमारा जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो कुछ मिनिस्ट्रीज के अंदर डिवाइडेड है, उन मिनिस्ट्रीज के डिपार्टमेंट को भी बोला जाता है departmental undertaking. तो they are governed by the ministries, ठीक है, ministries of the government. But statutory corporation को कौन गवर्न करता है? कहाँ लिखे हैं स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन के rules and regulations, power and responsibilities कहाँ पर लिखी हुई हैं? सर, स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन का खुद का एक्ट होता है, इसे कोई मिनिस्ट्री गवर्न नहीं करता, इसे गवर्नमेंट गवर्न नहीं करता, इनका खुद का एक एक्ट होता है, इनका पर्सनल अपना खुद का एक एक्ट होता है। उस एक्ट को पार्लियामेंट में पास करवाया जाता है, then उस एक्ट के बाद ही स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। For example life insurance corporation, life insurance corporation का जो फॉर्म करा गया था वो एलआईसी एक्ट के पास करवाने के बाद करा गया था। यानी कि जो लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन हमारा एलआईसी है, उस एलआईसी को पहले हमने एक एक्ट बनाया, पार्लियामेंट में पास करवाया, then उसके बाद एक स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन बनाया, उसका नाम रखा हमने लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। आप सभी लोग उसके बारे में पक्के से जानते होंगे। आरबीआई भी एक तरीके से स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन है क्योंकि उसका अपना खुद का एक एक्ट है। अब इनके एलआईसी की बात करें, आरबीआई की बात करें, तो बच्चों इनके rules and regulations, power and authorities, power and responsibilities सब उस एक्ट के अंदर लिखी हुई होती हैं। आपको जो मेन चीज़ देखनी है ना, वो ये देखनी है कि departmental undertaking तो मिनिस्ट्रीज के अंडर में थे, बट ये किसके अंडर में, इनका खुद का एक एक्ट होता है जो कि इनकी power, responsibilities, rules and regulations वगैरह को बताता है। आइए चलो पढ़ते हैं। Statutory corporation are the public enterprises, यानी कि ऑफकोर्स, ऑफकोर्स, अ, इनका जो ओनर होता है वो कौन होता है, गवर्नमेंट होती है। ऑफकोर्स इनका ओनर गवर्नमेंट होता है, बट, अ, क्या बोलते हैं, गवर्नमेंट का कंट्रोल कम रहता है। इनका जो एक्चुअल में कंट्रोल वाला पोर्शन है, जो रूल्स एंड रेगुलेशन से पावर है, वो कौन बताता है आपको, इनका खुद का एक्ट बताता है। क्लियर है, इनका खुद का एक अलग से लॉ बना हुआ है। Brought into existence by a special act of parliament. Parliament में एक स्पेशल एक्ट पास करवाया जाएगा, तभी ये अपने एग्जिस्टेंस में आ पाएंगी, तभी इनको फॉर्म करा जा सकता है। क्लियर है बच्चों। सेकंड है the act defines it powers and functions. अभी बार बार मैं बोल रहा था कि क्या उसकी पावर है, क्या उसे करना है, क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, अ, किस, जिस तरीके से वो अपने एम्प्लॉयज़ को गवर्न करेगा, अपने रिलेशनशिप मेंटेन करेगा गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ, वो सारी चीज़ें कहाँ लिखी होंगी, उस एक्ट में लिखी होंगी। यानी कि इस, इसकी जो पूरी पावर्स हैं, रेगुलेशंस हैं, फंक्शंस हैं, रूल्स हैं, वो सब एक एक्ट में लिख दिए होंगे। किस तरीके से एम्प्लॉयज़ को हायर करेगा, एम्प्लॉयज़ को सैलरी देगा, किस तरीके से गवर्नमेंट के साथ ही कनेक्टेड रहेगा, कितनी गवर्नमेंट, अ, इसके ऊपर कंट्रोल करेगा या गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं रहेगा इसके ऊपर, ये सारी चीज़ें बच्चों कहाँ लिखी होंगी, ये सारी चीज़ें इसके एक्ट में लिखी होंगी। This is a corporate body created by the legislature. मतलब ये कॉर्पोरेट बॉडी है, कौन क्रिएट कर रहा है, लॉ क्रिएट कर रहा है। जब तक लॉ नहीं होगा ये क्रिएट नहीं होगा। With defined power, power and functions इसके डिफाइंड है, कहाँ डिफाइंड है, एक्ट में डिफाइंड है। And is financially independent with a clear control. Sir ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट है मतलब कि ये अपना पैसा खुद रेस कर सकती है, ये उधार भी खुद ले सकती है, ये मार्केट के अंदर अपने खुद शेयर भी इशू कर सकती है, अपने रिवेन्यूज खुद जनरेट करके और अपने रिवेन्यूज को यूज करके अपनी फाइनेंशियल नीड्स को ये पूरा कर सकती है। इसको गवर्नमेंट की हेल्प लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। गवर्नमेंट इसको फंडिंग प्रोवाइड नहीं करवाती। कभी आप लोगों ने देखा है कि हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन जी, वो एलआईसी का, एलआईसी का कुछ बजट बता रही हूँ या आरबीआई का बजट बता रही हूँ? नहीं बताती। ये खुद अपना रेवेन्यू जनरेट करती हैं, इनके हाथ में पावर होती है कि ये अपना पैसा क्या बोलते हैं खुद मार्केट से रेस कर सकें। ऐसा हो सकता है कि गवर्नमेंट से लोन ले सकती हैं, गवर्नमेंट से लोन ले सकती है, नो डाउट, क्लियर है नहीं क्लियर है, लोन ले सकते हैं गवर्नमेंट से, बट गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि इनको पैसा पहुंचाए, ये पैसा खुद रेस कर सकती हैं, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होती हैं। क्लियर है। With a clear control over a specified area और particular type of commercial activity. और इनका कंट्रोल भी होता है, इनका एक क्लियर कंट्रोल होता है अपने, अपने मैं कह सकता हूँ अपने बिजनेस के ऊपर।
क्लियर है? इन्हें पता है इन्हें इन्हें क्यों फॉर्म करा गया है, इन्हें क्यों बनाया गया है, इन्हें क्लियर पता है। और उसके ऊपर उस पर्टिकुलर एरिया के ऊपर इनका अच्छे से क्या रहता है बच्चों, कंट्रोल रहता है। ठीक है, इनको गवर्नमेंट की नीड कम पड़ती है। रीजन बीइंग, रीजन बीइंग कि इनको अलग से एक एक्ट दे दिया जाता है, इनकी सारी पावर्स अलग से डिफाइंड होती हैं, सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस डिफाइंड होते हैं, तो इनका गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंडेंस कम हो जाता है कि गवर्नमेंट के ऊपर कम डिपेंडेंट रहती हैं। क्लियर है बच्चों? तो इसमें याद करने वाली चीज़ें क्या हैं बच्चों? याद करने वाली चीज़ें पहली ये वाली स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट है, स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट है। दूसरा पॉइंट रूल्स एंड रेगुलेशंस वगैरह सारे इस एक्ट के अंदर लिखे जाएंगे। तीसरा ये इसकी एक प्रॉपर डेफिनेशन है। अगर मैं बात करूं तो बच्चों ये पॉइंट इसका क्या है, डेफिनेशन है, ये पॉइंट इसको डिफाइन कर रहा है। क्लियर है बच्चों? आ जाओ आगे देखते हैं, इसके फीचर्स को देखते हैं। फीचर्स क्या है? देखो स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन का पहला फीचर ये है कि ये सेटअप हुई किसमें, एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के बाद। अगर, अ, setup under an act of parliament कोई भी एक स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन होगी उसका एक एक्ट होगा, उसका एक अलग से लॉ होगा, जैसे कंपनीज एक्ट है ना, पार्टनरशिप एक्ट है, ऐसे ही इसका अलग से एक्ट होगा। और इस एक्ट, अ, और ये क्या बोलते हैं, ये एक्ट पार्लियामेंट में पास हुआ होगा और इसी एक्ट के, यही एक्ट इनको गवर्न भी करेगा। ये एक्ट क्या बताता है, इनको ऑब्जेक्टिव बताता है, पावर बताता है, प्रिविलेज बताता है स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन के। This type of organisation is wholly owned by the government. मैं अभी क्या बोला कि गवर्नमेंट का कंट्रोल कम रहता है, इनका खुद का रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं तो खुद अपने अकॉर्डिंगली काम कर सकते हैं। बट इसका मतलब ये नहीं कि गवर्नमेंट ओन नहीं करती, बट अब गवर्नमेंट ही इन्हें ओन करती है, क्योंकि गवर्नमेंट के हाथ में ही तो पावर होती है रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने की, तो गवर्नमेंट ही इन्हें बनाती है, गवर्नमेंट ही इन्हें ओन करती है, इनकी जो ओनरशिप है गवर्नमेंट के हाथ में ही है। बट ये अपनी चीज़ों को खुद मैनेज कर सकते हैं, ये खुद एक इंडिपेंडेंट बॉडी गवर्नमेंट बनाती है। ठीक है, statutory corporation is a body corporate and can sue and be sued, enter into the contract and acquire property in his own name. एक स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन है जी बिल्कुल, बॉडी कॉर्पोरेट है, ठीक है, वो किसी पे केस ठोक सकती है, कोई उस पे केस कर सकता है, ये अपने आप ही कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर सकती है, प्रॉपर्टी एक्वायर कर सकती है अपने नाम पर। यार ये पॉइंट पहले कहीं सुना सुना सा नहीं लग रहा, मेरे को तो लग रहा है। अगर आप लोगों को इस पॉइंट का एक वर्ड का आंसर पता है, मतलब एक टेक्निकल टर्म पता है इस पूरे लंबी सी लाइन के लिए, पॉइंट नंबर फोर के लिए, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो, जल्दी बता दो क्या इस पॉइंट का मतलब है। जल्दी पहले कमेंट बॉक्स में आप लिखो कि इस पॉइंट का मतलब क्या है, देन मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इस पॉइंट का मतलब क्या है। बहुत आप लोगों ने पढ़ रखा है। इस पॉइंट का मतलब है बच्चों सेपरेट लीगल एंटिटी, कि इसकी बच्चों सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, यानी कि in the eyes of law this organization, this type of organization is dependent, is separated from its owner, यानी कि गवर्नमेंट अलग है, ये अलग है, ये अपना काम खुद करेगी। बात आई समझ में? क्लियर है बच्चों? हाँ जी।
This type of enterprise is usually independently finance. अभी बताया था इसका मतलब कि, uh, it obtain funds by borrowings from the government और from the public through revenues derived from sale of goods and services. मतलब ये अपना पैसा खुद रेज कर सकती है, बेसिकली बस इतनी सी बात है। चाहे वो गवर्नमेंट से लोन ले या कहीं और से लोन ले, ठीक है, या रेवेन्यू ज़्यादा जनरेट करे, ये अपना पैसा खुद रेज कर सकती है, इसे किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है। The employees of this enterprises are not government. अब हमने पढ़ा था ना departmental undertaking के जो एम्प्लॉयज़ थे वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ थे। वही मैंने बताया था ना आपको, आईएएस होते हैं, आईपीएस होते हैं, जो यूपीएससी, एसएससी वगैरह के एग्जाम्स देते हैं, वो जाके डिपार्टमेंट्स में जाके नौकरी लेते हैं। बट एलआईसी में कोई काम कर रहा है, आरबीआई में कोई काम कर रहा है, तो इनको ना एक गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ नहीं बोला जाता, इनको गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ नहीं बोला जाता। क्लियर है? क्योंकि देखो ये सेपरेट लीगल एंटिटी की वजह से ना, सेपरेट लीगल एंटिटी की वजह से कहीं ना कहीं इनके बीच में एक डिफरेंस आ गया ना कि गवर्नमेंट को अलग माना जाता है, इन ऑर्गेनाइजेशन को अलग माना जाता है। मालिक गवर्नमेंट ही होता है, बट, अ, गवर्नमेंट के डायरेक्टली अंडर में नहीं आती, डायरेक्टली कंट्रोल में नहीं आती, जिसकी वजह से क्या होता है बच्चों, इन, इनके एम्प्लॉयज़ को गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ नहीं बोला जाता, ठीक है, और ना सिविल सर्वेंट बोला जाता, and are not govern by the government rules and regulation, और इन पर गवर्नमेंट जॉब के रूल्स एंड रेगुलेशंस भी अप्लाई नहीं होते, इनके रूल्स एंड रेगुलेशंस अलग होते हैं। आपने देखा होगा अगर आपके आसपास कोई एलआईसी में काम कर रहा हो तो आप ये बोलोगे कि वो पूरी तरह Private sector में भी नहीं है, पूरी तरह वो गवर्नमेंट सेक्टर में भी नहीं है, पूरी तरह बीच में कहीं फंसा हुआ है। फंसा हुआ नहीं बोलूँगा, ए, ए, मतलब बहुत अच्छी जगह पर काम कर रहे हैं ऑफकोर्स, बट, अ, वो गवर्नमेंट एक तरीके से गवर्नमेंट जॉब के भी कुछ कुछ फ़ायदे ले रहे हैं, Private जॉब के भी कुछ कुछ फ़ायदे ले रहे हैं, ऐसा होता है, ठीक है। बट प्रॉपर गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं बोला जाता, प्रॉपर गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं बोला जाता, ना ही गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के रूल्स एंड रेगुलेशंस इनके ऊपर अप्लाई होते। तो बच्चों फीचर्स आपको क्लियर होंगे। एक स्पेशल एक्ट पास होता है, उसी एक्ट में इनकी ऑब्जेक्टिव पावर एंड प्रिविलेजेस होती हैं, मालिक पूरा यानी कि wholly owned by the government, separate legal entity होती है, इंडिपेंडेंटली फाइनेंस्ड है, और these empl-, the employees of this organization are not the government employees और सिविल सर्वेंट्स। इसके फायदे क्या है बच्चों, इसके मेरिट्स क्या है? एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी, यानी कि इसके एडमिनिस्ट्रेशन जो है, इसका मैनेजमेंट जो है, उसके पास एक फ्रीडम है, एक फ्रीडम है, ऑटोनॉमी का मतलब फ्रीडम है। Is able to manage its affairs and independent and flexibility, मतलब एक पब्लिक कॉर्पोरेशन के पास उनकी खुद की पावर्स हैं, खुद की रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, तो वो अपने मैनेज, अपने जो मसले हैं, अपने जो अफेयर्स हैं, उनको खुद मैनेज कर सकती है इंडिपेंडेंटली एंड, uh, फ्लेक्सिबिलिटी के साथ। मतलब उनके पास फ्लेक्सिबिलिटी है, uh, उन्हें किसी की सुननी नहीं है, वो अपने डिसीजन खुद ले सकते हैं, अपने हिसाब से काम कर सकते हैं। फ्लेक्सिबल, एक फ्लेक्सिबल बॉडी है। क्विक डिसीजंस, देखो quick decision, A public corporation is free from red tapism if there is less file work and less formalities to be completed before taking decisions.
एक क्या बोलते हैं हमारा जो स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशन है उसमें डिसीजन तेज़ लिए जाते हैं, डिसीजन तेज़ लिए जाते हैं। क्यों लिए जाते हैं? क्योंकि पेपर वर्क कम होता है, रेड टेपिज्म से फ्री होता है, पेपर वर्क काफ़ी कम होता है, जिसकी वजह से एक, एक जो एम्प्लॉय होता है उसके ऊपर काम वर्कलोड जो है कम रहता है, ठीक है। तो उसका पास इतना टाइम होता है कि वो किसी चीज़ के ऊपर तेज़ी से डिसीजन ले सके, वो क्विक डिसीजन ले सकता है, उसमें वो काम में डिले नहीं करेगा, वो काम में डिले नहीं करेगा। सर्विस मोटिव, और इसको अगर क्विक डिसीजन को मैं दूसरी तरीके से बोलना चाहूँ तो ऐसे भी बोल सकता हूँ कि क्योंकि वर्कलोड कम है, क्योंकि फाइल वर्क कम है, तो किसी चीज़ को इम्प्लाई करने के लिए, किसी चीज़ को स्टार्ट करने के लिए, अ, बहुत ज़्यादा पेपर वर्क की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप विदाउट लेस फॉर्मेलिटीज़ के साथ, लेस फॉर्मेलिटीज़ के साथ किसी भी काम को स्टार्ट कर सकते हैं। सर्विस मोटिव क्या? The activities of public corporation are discussed in parliament, this ensures protection of public interest. देखो, ऐसा नहीं कि अगर इसको गवर्नमेंट बजट में नहीं रखती तो इसका मतलब ये नहीं है कि, अ, इसको पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं करा जाएगा। पार्लियामेंट में इसके मुद्दे उठाए जाते हैं। अगर ये किसी परेशानी से जूझ रही है तो इसके मुद्दे पार्लियामेंट में उठाए जाएंगे, अगर इसे किसी की हेल्प चाहिए तो इसके मुद्दे पार्लियामेंट में उठाए जाएंगे, ठीक है। तो इसका डिस्कशन पार्लियामेंट में करा जाता है, ऐसे गवर्नमेंट बॉडी ही करा जाता है। तो इस, इसकी वजह से ना इसके ऊपर पब्लिक इंटरेस्ट बढ़ जाता है कि अगर ये इसके ऊपर कभी बैंकरप्ट हो गया, क्या इसके ऊपर कभी पैसा नहीं बचा, तो गवर्नमेंट एक्शन लेगी सारी चीज़ें ठीक करने के लिए। एफिशिएंट स्टाफ, क्योंकि इसके पास खुद की पावर होती है कि खुद का स्टाफ चुन सके। देखा ना, ओन रूल्स एंड रेगुलेशंस के बाद खुद के रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, तो ये अपनी मर्जी का स्टाफ चुन सकती है, पैसा खर्च कर सकती है उनके ऊपर। मतलब देखो, अच्छा स्टाफ महंगे में मिलेगा तो पैसा खर्च करके अच्छा स्टाफ ले सकती है, एक एफिशिएंट स्टाफ ले सकती है जो उसके लिए अच्छा काम करे। प्रोफेशनल मैनेजमेंट, जो इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं ना, वो बिजनेस एक्सपर्ट्स होते हैं, तो उनको एक एक्सपीरियंस होता है, उनको नॉलेज होती है कि बिजनेस को किस तरीके से आगे लेकर जाना है, वो उसी प्रोफेशनलिज्म के साथ, अ, इन स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशंस को भी आगे लेकर जाते हैं। क्लियर है नहीं क्लियर है बच्चों? चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं इसके नुकसान क्या है। देखो, हमने बोला कि एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी क्लियर है, but in reality statutory corporation does not, does not enjoy as much operational flexibility. इतनी फ्लेक्सिबिलिटी भी नहीं होती असलियत में। बोल दिया जाता है कि रूल्स एंड रेगुलेशंस अलग हैं, एक्ट अलग हैं, तो भैया अलग से ही काम करेगा, बट एक्चुअल में ओनर कौन है? गवर्नमेंट है। तो रियलिटी अलग है, रियलिटी में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती। All the action are subject to many rules and regulation. Government का बस चले तो उसके ऊपर भी रूल्स एंड रेगुलेशन लगा सकती है, और ऐसा होता भी है। अभी मैंने आप लोगों को बताया कि भाई फ्लेक्सिबल होता है, अपने हिसाब से काम कर सकते हैं, फ्लेक्सिबल होते हैं, बट रियलिटी में ऐसा नहीं है। गवर्नमेंट कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस के ऊपर भी लगा देती है, इसको भी उसकी बातें माननी पड़ती हैं।
Government and political interference has always been there in major decisions and where huge funds are involved. Government अपना इंटरफेयर करेगी, गवर्नमेंट अपना इंटरफेयर करेगी, उस उस जगह पर इंटरफेयर करेगी जहाँ पर एक बड़ा कोई डिसीजन लेना है, कोई एक ऐसा डिसीजन लेना जिसकी वजह से इंडियन इकोनॉमी पर काफ़ी इफेक्ट पड़ेगा, चाहे वो पॉजिटिव इफेक्ट हो चाहे वो नेगेटिव इफेक्ट हो, गवर्नमेंट बीच में आ जाएगी। या फिर ऐसी जगह पर गवर्नमेंट इन्वॉल्व हो जाती है जिस जगह पर फंड्स बहुत ज़्यादा हों, फंड्स बहुत ज़्यादा हों। सपोज करो एल आई सी ने, एल आई सी ने एक प्रपोजल रखा कि आ, मैं क्या बोलते हैं आई सी आई सी आई बैंक खरीदूंगा। ऐसा उसने सपोज करो एक एग्जांपल मानो कि उसने ऐसा कुछ बोला। अब आई सी आई सी आई बैंक इतना बड़ा बैंक है तो कोई छोटे मोटे अमाउंट में तो नहीं खरीदेगा ना, तो जब भी एल आई सी जाएगा तो उस जगह पर गवर्नमेंट इंटरफेयर करने आ जाएगी कि भाई तू इतना पैसा इसको खरीदने में लगाएगा, क्या तूने हमसे परमिशन ली? और गवर्नमेंट मना, गवर्नमेंट ऐसे केस में आ सकती है, बीच में इंटरफेयर कर सकती है। गवर्नमेंट अगर बोल दिया नहीं खरीदेंगे तो एल आई सी नहीं खरीदेगी, ऐसा हो जाएगा कि पैसा बहुत ज़्यादा जाएगा, इंडियन इकोनॉमी पे भी बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा। क्लियर है बच्चों? थर्ड डिसएडवांटेज क्या है? The government has a practice of appointing advisors to the corporation board. This curbs the freedom of corporate corporation in entering into the contracts and other decisions. If there is any disagreement, the matter is referred to the government for final decisions. This further delays action. मेरी बात ध्यान से सुनो। अब देखो कॉर्पोरेशन जो स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन होता है उसे कॉर्पोरेशन बोर्ड भी बोल सकते हैं, तो board of director of corporation, statutory corporation, corporation board भी उसे बोल सकते हैं। तो कॉर्पोरेशन बोर्ड को सलाह देने के लिए गवर्नमेंट कुछ एडवाइजर्स अपॉइंट करती है कि तुम जाओ, तुम उन लोगों की हेल्प करो, उन्हें बताओ कि किस तरीके से ठीक डिसीजन लिए जाते हैं। क्लियर है? ये अब इनको मान के चलो गवर्नमेंट ने डिसाइड करा ए को, A is a person, A is a adviser appointed by the government. ये गया एल आई सी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास, ये अपनी सलाह दे रहा है, अपनी एडवाइसेस दे रहा है। अब एक्चुअल में यार दो लोग बैठे हैं, दो लोगों का माइंडसेट तो ऑफकोर्स ही बात है अलग होगा, एडवाइजर्स का अलग, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का अलग। ठीक है, अब जहाँ पर माइंडसेट अलग होगा ना, वहाँ पर पता क्या होता है, वहाँ पर पता क्या होता है कि फ्रीडम छिन जाती है। अब ये बोलेगा भाई ऐसे काम करो, और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को मना भी नहीं कर सकता, भैया गवर्नमेंट का बंदा है, मना कैसे करेगा। तो ऐसे केस में क्या होता है कि फ्रीडम छिन जाती है, फ्रीडम रेस्ट्रिक्ट हो जाती है। If there is any disagreement, अगर दोनों के बीच में बात नहीं बनी तो मैटर किसके पास जाएगा, गवर्नमेंट के पास जाएगा फाइनल डिसीजन के लिए, and this further delays action. मतलब अगर इसका एग्जाम्पल मैं दूँ, भाई एल आई सी वो लेके चलते हैं कि L I C I C I C I bank को खरीदने गया, गवर्नमेंट ने एक पर्सन अपॉइंट करा जिसका नाम था ए, वो जाता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास जाकर बोलता है कि क्या बोलते हैं, मैं तुम्हें एडवाइस करूंगा कि तुम्हें लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, ठीक है, कितने रुपए में लेना चाहिए, एडवाइस करवाता है। अब मान के चलो बोर्ड ऑफ जो एल आई सी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थे और जो गवर्नमेंट का एडवाइजर था उसके बीच डिसएग्रीमेंट हुआ। एल आई सी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कह रहे हैं नहीं हमें खरीदना है, हम इतने रुपए देने को तैयार है। ये कह रहा है कि इतने रुपये में मत खरीदो, रुपये कम करो या फिर खरीदो ही मत, ठीक है। तो डिसएग्रीमेंट हो गया दोनों के बीच में। अब ये मसला गया गवर्नमेंट के पास। अब यार अभी हमने बोला क्विक डिसीजन, बट कितना बड़ा डिसमेरिट, क्या बोलते हैं, डिमेरिट है, कितना बड़ा डिसएडवांटेज है कि because of the government interference कोई डिसीजन इतना डिले लिए, इतना डिलेड हो गया, इतना देरी से लिया जा रहा है, इतना टाइम कंज्यूमिंग हो गया। क्लियर है स्टूडेंट्स? आगे देखते हैं।
गवर्नमेंट कंपनीज क्या होती हैं? गवर्नमेंट कंपनीज, गवर्नमेंट कंपनीज क्या होती हैं? एक वाली लाइन को इस वाली को याद कर लेना, not less than, not less than 50% of the paid up capital. ये पूरे इस पैराग्राफ की जान है, पूरे इस पैराग्राफ की जान है, not less than 50% of the paid up capital, पूरे पैराग्राफ की जान है ये वाली लाइन, ठीक है। सर क्या होती है गवर्नमेंट कंपनी? मान के चलो किसी भी कंपनी में गवर्नमेंट ने 51% या उससे ज़्यादा, क्या बोल रहा हूँ बहुत ध्यान से सुनना, 51% या उससे ज़्यादा ओनरशिप को होल्ड कर रखा है, उस कंपनी के 51% या उससे ज़्यादा शेयर्स खरीद रखे हैं गवर्नमेंट ने, होल्ड कर रखे हैं गवर्नमेंट में, तो ऐसे में वो कंपनी क्या बन जाएगी? गवर्नमेंट कंपनी बन जाएगी। यानी कि जिस कंपनी का 51% या उससे ज़्यादा का शेयर जो है गवर्नमेंट ने होल्ड कर रखा है वो कंपनी गवर्नमेंट कंपनी बन जाएगी। तो government company according to the, uh, section 245 of the Companies Act 2013, a government company means any company in which not less than 51% of the paid up share capital, not less than 51% का मतलब क्या हो गया बच्चों? 51% और more than 51%, less than fif-, not less than 51% मतलब 51% से कम नहीं होना चाहिए। इसका मतलब ये हो गया कि 51% होना चाहिए, उससे ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। Not less than 51% of the paid up capital, इस वर्ड को याद रखना, paid up capital is held by the government. अभी हम देखते हैं गवर्नमेंट, गवर्नमेंट कौन सी हो सकती है? चाहे तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो सकती है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो सकती है, चाहे वो सेंट्रल और स्टेट दोनों मिलके भी खरीद सकते हैं, क्लियर है, चाहे एक से ज़्यादा स्टेट गवर्नमेंट्स भी हो सकती है, स्टेट गवर्नमेंट भी हो सकती है। मान के चलो क्या कि एक गवर्नमेंट कंपनी कौन सी होगी, एक गवर्नमेंट कंपनी कौन सी होगी जिसमें 51%, जिसमें 51%, अ, या उससे ज़्यादा की शेयर होल्डिंग होगी। शेयर होल्डिंग कितनी होगी? 51% या उससे ज़्यादा की। और कर किसने रखी होगी? चाहे तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट, चाहे, अ, अ, central government plus state government, ये भी, या फिर, या फिर एक से ज़्यादा स्टेट गवर्नमेंट भी हो सकती है कि central government plus state government 1 plus state government 2, ऐसा भी हो सकता है। क्लियर है बच्चों? ऐसा केस भी बन सकता है। अब एक लास्ट में एक लाइन गिवन है, includes a company which is subsidiary company of a government company, which is subsidiary company of a government company. मैंने आपको एक क्लास में बताया था what is a subsidiary company and what is a holding company. Holding company, subsidiary company के बारे में आप लोग, आप लोगों को बताया था मैंने। एक बार देखो, एक बार बच्चों देखो, मान के चलो, आ, गेल, गेल लिमिटेड बच्चों क्या है, एक गवर्नमेंट कंपनी है, ठीक है, गवर्नमेंट कंपनी है गेल लिमिटेड। और, अ, सपोज करो फॉर्मेक्स, फॉर्मेक्स, अ, एक Private लिमिटेड कंपनी है, एक Private कंपनी है, नाम से ही पता लग गया होगा। फॉर्मेक्स बच्चों क्या एक Private कंपनी है, ठीक है।
और मैंने आपको बताया था कि सब्सिडरी और होल्डिंग कंपनी के लिए जो नंबर हमें याद रखना है वो 50% याद रखना है, 50%। तो यहाँ पर इन केस अगर, अ, गेल कंपनी ने, गेल लिमिटेड ने फॉर्मेक्स के मोर देन 51% शेयर्स को परचेज कर रखा है, मोर देन या होल्डिंग मोर देन 51% शेयर्स, 51% शेयर, अगर 51% से ज़्यादा शेयर्स को होल्ड कर रखा है, सॉरी 51 नहीं, अभी तो बताया था मैंने, फिर मैं भूल गया, 50%, 50%, तो यानी कि इस फॉर्मेक्स का आधे से ज़्यादा कंपनी का मालिक कौन है? गवर्नमेंट है, ठीक है। तो ये कंपनी क्या बन जाएगी? प्राइवेट कंपनी नहीं बन जाएगी, फिर क्या बन जाएगी? गवर्नमेंट कंपनी। क्या बन जाएगी? गवर्नमेंट कंपनी। तो इस केस में ये क्या हुई? सब्सिडरी कंपनी हुई, क्योंकि आधी से ज़्यादा हिस्सा कौन लेके बैठा है? गवर्नमेंट लेके बैठी है, तो इसका आधे से ज़्यादा बिका हुआ है, तो सब्सिडरी कंपनी बन गई। और ये क्या बन गई? हमारी होल्डिंग कंपनी बन गई। तो होल्डिंग कंपनी वो कंपनी जिस कंपनी ने किसी दूसरी एक कंपनी का 50% से ज़्यादा, अ, शेयर्स को होल्ड कर रखा है, और सब्सिडरी कंपनी वो कंपनी जिसने अपना 50% से ज़्यादा शेयर्स किसी एक कंपनी को बेच रखा है। क्लियर है नहीं क्लियर है? तो गेल कंपनी ने एक, गेल जो एक गवर्नमेंट कंपनी है, तो गवर्नमेंट कंपनी ने एक प्राइवेट कंपनी का 50% से ज़्यादा शेयर्स को होल्ड कर रखा है, तो इन डेट केस एक वो प्राइवेट कंपनी भी गवर्नमेंट कंपनी ही बोली जाएगी। तो यही वाला केस इसमें यहाँ पर गिवन है, ध्यान से देखिएगा। A company which is subsidiary company of a government company, यानी कि एक कंपनी जो कि सब्सिडरी कंपनी है गवर्नमेंट कंपनी की, तो वो कंपनी भी गवर्नमेंट कंपनी मानी जाएगी। तो बच्चों आपको केस समझ में आ गए होंगे सारे, क्लियर है नहीं क्लियर है? अगर मैं थोड़ा सा रिवाइज करवाऊं तो गवर्नमेंट कंपनी तब बनेगी जब 51% से ज़्यादा या 51% या 51% से ज़्यादा होल्ड कर रखा हो गवर्नमेंट में, तो गवर्नमेंट कंपनी बनेगी, ठीक है। या फिर, या फिर एक गवर्नमेंट कंप-, एक, अ, क्या बोलते हैं, एक कंपनी जिसका कि 50% से ज़्यादा किसी गवर्नमेंट कंपनी ने होल्ड कर रखा हो, तो वो कंपनी भी गवर्नमेंट कंपनी बोली जाएगी। तो ठीक है, सेकंड पॉइंट पढ़ो, government companies establish under the companies act 2013। देखो ये गवर्नमेंट कंपनी जो है ये भी कंपनीज एक्ट 2013 में ही काउंट होती है, क्योंकि वर्ड में यूज़ कर रहा हूँ कंपनी, और जहाँ पे कंपनी यूज़ हो गया वो the, the companies act 2013 में ही आएगा। क्लियर है? बट इसकी होल्डिंग किसके हाथ में है ज़्यादा? गवर्नमेंट के हाथ में, मोर देन 51%, ठीक है। And is registered and govern by the provision of the act, और वो यहीं पर रजिस्टर्ड होगी, इसी प्रो-, इसी एक्ट के उसके ऊपर, अ, रूल्स एंड रेगुलेशन अप्लाई होंगे। These are establish for purely business purpose. ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अभी तक हम जितना भी देखते आ रहे हैं ना कि गवर्नमेंट कोई भी चीज़ें बनाती है तो वो पब्लिक को निगाह में रखकर बनाती है कि पब्लिक का फ़ायदा होना चाहिए, मेनली वेलफेयर के हिसाब से बनाती है। बट गवर्नमेंट कंपनीज का ऐसा कोई भी सीन नहीं होता। These are formed for only the doing business, वो बिजनेस करने को ही बनाई जाती है, बिजनेस पर्पज से ही बनाई जाती है। And in true spirit compete with the companies in the private sector, private sector की कंपनीज के साथ कॉम्पीट भी करती हैं।
यानी कि वो सारे फंक्शंस को उतनी शिद्दत के साथ ही आ, पूरा करेंगी, लाइक मार्केटिंग, सेल्स वगैरह, इसके ऊपर पूरा शिद्दत के साथ पूरा ध्यान देंगी। क्लियर है? जैसे कि एक Private कंपनी देती है। आओ इसके फीचर्स देखते हैं, इसके फीचर्स देखते हैं बच्चों। फीचर्स क्या है? Registered, registration. The government company gets incorporated under the Companies Act 2013। बेटा जहाँ पर वर्ड आ जाए ना कंपनी, वो कंपनीज एक्ट 2013 में जाके रजिस्टर होगा। क्लियर है? And all the provision of the Companies Act are applicable on the government company, और और कंपनीज एक्ट के ही प्रोविजन इसके ऊपर एप्लीकेबल होंगे। ओनर कौन होता है? The government companies partly और होली ओन्ड बाय गवर्नमेंट। मैंने बताया था ना मोर देन 51% या उससे ज़्यादा ओन करना चाहिए किसको? गवर्नमेंट को। क्लियर है नहीं क्लियर है? तो सपोज करके देखो इस जगह पर, इस जगह पर बच्चों सपोज करके देखो कि 51%, 51% अगर गवर्नमेंट ओन करेगा तो पार्टली ओन कर रहा है, तो 51% से लेकर 100% तक ओन कर सकता है ना गवर्नमेंट। तो 100% कर रहा होगा तो होली ओन्ड, और 51% कर रहा होगा तो पार्टली ओन, या उसके बीच में भी कर रहा होगा तब भी पार्टली ओन बोला जाएगा। ठीक है, बट मिनिमम 51% से कम नहीं होना चाहिए। थर्ड क्या है? Management. The government company is managed by the board of directors who are nominated by the government and other shareholders. इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन बनेंगे? मैंने आपको बताया था बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन नॉमिनेट करता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन अपॉइंट करता है? The share holders. कौन अपॉइंट करता है? Share holders, owners. और यहाँ पे बच्चों ओनर कौन है? गवर्नमेंट। गवर्नमेंट ही तो क्या बोलते हैं, कितना सारा शेयर लेके बैठी है, कम से कम 51% तो लेके बैठी ही होगी। तो यहाँ पे गवर्नमेंट अपॉइंट करती है कि नहीं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को, और अदर शेयर होल्डर्स भी कर सकते हैं। इसकी सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, यानी कि गवर्नमेंट और गवर्नमेंट कंपनी की आपस में क्या होगा, एक सेपरेट लीगल एंटिटी होगा। Ministerial control, the concern ministry make appointment of the directors, make appointment of the directors. The ministry may issue directions and, uh, can assume the overall supervision of the undertakings. इसके ऊपर मिनिस्ट्रियल कंट्रोल होता है। मिनिस्ट्रियल कंट्रोल मतलब जैसे मैंने आपको बताया था ना, अलग-अलग मिनिस्ट्रीज होती हैं, उन मिनिस्ट्री के डिपार्टमेंट होते हैं। वो डिपार्टमेंट क्या होते हैं? Departmental undertaking. अब कुछ कंपनीज होती हैं जो कि किसी मिनिस्ट्री के अंडर में काम करेंगी, बात आई समझ में? तो अभी मैंने ऊपर बताया था कि उनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कौन डिसाइड करेगा? गवर्नमेंट। गवर्नमेंट का मतलब वो कंसर्न मिनिस्ट्री डिसाइड करेगी, कंसर्न मिनिस्ट्री अपॉइंट करेगी उन कंपनीज के लिए डायरेक्टर, और कंसर्न मिनिस्ट्री ही उस डायरेक्टर को डायरेक्शन भी देगी, उस डायरेक्टर को डायरेक्शन भी देगी कि भाई तुझे आगे चल के इस डायरेक्शन में हमारी कंपनी को लेके जाना है, तुझे ये सारे काम करने हैं, तो इन चीज़ों के ऊपर फोकस कर। यानी कि मैं इतना शॉर्ट में बोल सकता हूँ कि मिनिस्ट्री का इंटरफेरेंस इसके अंदर रहेगा, गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस इसके अंदर रहेगा। अब मोदी जी खुद आके तो बोलेंगे ही नहीं ना कंपनी कैसी चलानी है, मोदी जी को तो भाई इतनी सारी चीज़ें देखनी है। मोदी जी ने अपना वो वाला काम आ, किसी मिनिस्ट्री के ऊपर डाल रखा है ना, अपने सारे काम छोटी छोटी मिनिस्ट्रीज के ऊपर डाल रखे हैं, वो तो ओवरऑल सारी चीज़ें देखते हैं। तो अभी मान के चलो बात आई किसकी कि आ, पेट्रोलियम मिनिस्ट्री की, मतलब पावर मिनिस्ट्री की मैं बोल सकता हूँ, तो वो वो कंसर्न मिनिस्ट्री देखेगी कि भाई इंडियन ऑयल चल कैसी रही है। बात आई समझ में या फिर नहीं आई? इस तरीके से।
Financial autonomy, financial autonomy मतलब बोरोइंग पावर है, फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट है अगर शॉर्ट में बोलूँ। It can raise capital by issue of various securities. It is free to use its revenue by for the growth and, uh, expansion of the company. यार एक नॉर्मली ना पब्लिक और प्राइवेट कंपनी की तरह ही काम करती है। अ, इसके पास पावर होती है कि अपना पैसा खुद ही रेस कर सकती है, क्लियर है, मार्केट में शेयर्स को भी इशू कर सकती है, क्लियर है। अच्छा, हम लोगों ने देखा था departmental undertaking का रेवेन्यू जो है गवर्नमेंट ट्रेजरी में जाता है, इसका रेवेन्यू नहीं जाएगा, इसका रेवेन्यू वहीं की वहीं रहेगा, ये अपने रेवेन्यू का यूज़ करके भी आगे पैसा कमा सकती है, सिंपल। क्लियर है बच्चों, ये इसके फीचर्स थे। अब इसके मेरिट्स देखते हैं, मेरिट्स क्या होते हैं। A government company can be established by fulfilling the requirements of the Indian Companies Act. Uh, separate act in the parliament is not required. देखो सबसे पहले फायदा क्या है कि वर्कलोड कम हो जाता है, कि इसके लिए ना अलग से कोई एक्ट नहीं चाहिए, ये कंपनीज एक्ट के अंदर ही फॉर्म आप कर सकते हो, पहले से बना हुआ है, सारे पहले से रूल्स एंड रेगुलेशंस डन है, गवर्नमेंट का भी लोड क्या हो जाता है, कम हो जाता है, क्योंकि एक एक्ट नया बनाना फिर उसको पास करवाना बहुत लॉन्ग प्रोसेस होता है। जीएसटी कब से बन रहा है और कब आके पास हुआ, और अभी भी उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस आए चले जा रहे हैं और आते ही रहेंगे, बाय the time आते भी रहेंगे, क्योंकि कमियां छूट जाती हैं, वो ठीक करनी पड़ती हैं। It has separate legal entity, क्या होती है इसमें सेपरेट लीगल एंटिटी, तो फायदा है, फायदा है apart from the government, separate legal entity हमेशा होना फायदा होता है। It enjoys autonomy, ये फ्रीडम को एंजॉय करती है in all management decisions and take actions according to the business prudence. क्योंकि कंपनी, क्योंकि कंपनीज एक्ट इसे सेपरेट फ्रॉम द गवर्नमेंट कर देता है, तो इसके, इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के हाथ में ताकत होती है कि वो अपने अकॉर्डिंगली डिसीजन ले सकें। करता है, मिनिस्टर्स इंटरफेयर करते हैं, मैं मना नहीं करता, नहीं करते, बट हर चीज़ में मिनिस्टर्स की भी नहीं पूछी जाती। कुछ तो पावर होती है, कुछ तो एरियाज होते हैं जहाँ पर इनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपनी चला सकते हैं, कुछ तो होते हैं ना पावर बच्चों जहाँ पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपनी चला सकते हैं। तो इसी वजह से ये थोड़ी सी ना, अ, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑटोनॉमी या फ्रीडम को एंजॉय करता है, क्लियर है, मैनेज, मैनेजिंग करने के लिए, मैनेजमेंट करने के लिए। These companies by providing goods and services at reasonable price are able to control the market and curb unhealthy business practices. मैंने आपको बताया था कि इनका काम सिर्फ और सिर्फ बिजनेस करना है, ठीक है। ये कॉम्पीट करती हैं ढंग से, प्राइवेट कंपनीज के साथ ढंग से कॉम्पीट करती हैं, प्राइवेट कंपनीज के नाक में दम करती हैं ये कंपनीज, ठीक है। तो इनका काम मुद्दा भी क्या है, providing goods and services, goods and services दो, अच्छे दामों पर दो और कंट्रोल करो मार्केट को। देखो आ गया नहीं आ गया शब्द, मार्केट को कंट्रोल करो, यानी कि मार्केट को कैप्चर करो, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें अपने अंडर में लेकर आओ। ये भी उसी की तरह काम करती है प्राइवेट कंपनी की तरह। और अनहेल्दी, अनहेल्दी बिजनेस प्रैक्टिसेस को, अ, क्या करो, अ, रिमूव करो मार्केट से। हाँ, एक काम भले ही कर सकती हैं कि प्राइवेट कंपनीज कभी-कभी बच्चों क्या करती हैं कि पैसा कमाने के चक्कर में आप लोगों से पूरा पैसा लेकर भी आपको उतनी क्वालिटी में, अ, क्या बोलते हैं गुड्स या सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करवाती, धोखेबाजी आपके साथ कर जाती हैं, वो अनहेल्दी ट्रेड प्रैक्टिसेस होती हैं। गवर्नमेंट कंपनी वो चीज़ नहीं करती। गवर्नमेंट पे इस चीज़ के लिए भरोसा करा जा सकता है, अगर गवर्नमेंट कोई चीज़ बोल रही है कि क्या बोलते हैं हमारी, हमारी गवर्नमेंट कंपनी और वही चीज़ प्रोवाइड करवा रही है तो वो चीज़ प्रोवाइड करवा रही होगी।
किसी गलती की वजह से क्वालिटी में अप एंड डाउन हो जाए वो बात ठीक है, बट जानबूझ के नहीं करती कि नहीं जनता को बेवकूफ़ बनाओ, जनता से ज़्यादा पैसे लो बट ख़राब क्वालिटी का माल दो, ऐसा गवर्नमेंट कंपनीज में अक्सर देखने को नहीं मिलता। डीमेरिट, इसके नुकसान क्या होते हैं? Since the government is only shareholder in some of the companies, the provision of the Companies Act does not have much relevance. ये क्या नुक-, देखो गवर्नमेंट के आगे ना कुछ चीज़ें नहीं होती। Government is a head of the country, government law बनाती है, गवर्नमेंट लॉ तो बना देती है, तो गवर्नमेंट लॉ को मैनिपुलेट करने की भी तो ताकत रखती है। अब यार एक चीज़ सोच कर देखो, सपोज करो एक कंपनी है जिसकी हंड्रेड परसेंट मालिक ही गवर्नमेंट है, तो कंपनी से उस जगह पर क्या करेगा? सीधा सीधा सौ परसेंट मालिक ही गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट इज अ हेड, तो कंपनी एक्ट उस टाइम पे क्या रेलिवेंस रखेगा? कुछ रखेगा नहीं, कम से कम रेलिवेंस होगा। कंपनी एक्ट यार जो कुछ बोलेगा गवर्नमेंट उसको नकारने की ताकत रखती है। अल्टीमेटली लॉ तो गवर्नमेंट ही बना रही है ना, आप इस चीज़ को समझने की कोशिश करो। तो गवर्नमेंट कंपनीज के साथ में ना बड़ा मसला है, मसला बस इसी चीज़ का है कि रूल्स एंड रेगुलेशन तो बहुत सारे होते हैं, बट साथ ही साथ वो रूल्स एंड रेगुलेशन का रेलिवेंस कम भी होता चला जाता है। तो गवर्नमेंट है भाई, आखिरकार आप किसके अगेंस्ट खड़े हो? गवर्नमेंट के अगेंस्ट खड़े हो, इस वजह से, ठीक है। इट इवेट्स कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, कॉन्स्टिट्यूशन रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब गवर्नमेंट कंपनीज पैसा लगा किसका रही है? हम ही लोगों का ना, हमसे टैक्सेस लेती है, उन टैक्सेस की मदद से जो पैसा आता है उस पैसे से गवर्नमेंट कंपनी स्टार्ट होती है। बात आई समझ में? तो गवर्नमेंट हमारे पैसे पे मज़े तो नहीं ले सकती। तो क्या आपको बच्चों लगता है नहीं लगता कि गवर्नमेंट कंपनीज को एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए, गवर्नमेंट कंपनीज का भी मुद्दा पार्लियामेंट में उठना चाहिए? हाँ या ना? होना चाहिए नहीं होना चाहिए? बट ऐसा नहीं होता। इवेड मतलब, अ, इग्नोर करती है या बच जाती है कॉन्स्टिट्यूशन रिस्पॉन्सिबिलिटी पे। Which a company finance by the government should have, जो कि एक कंपनी जो कि गवर्नमेंट फाइनेंस करती है उसको कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। It is not always answerable directly to the parliament, ये पार्लियामेंट को आंसरेबल नहीं होती। मतलब इसका जो डायरेक्टर होगा, इसका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होगा, उसे कोई इत-, उसकी टेंशन कम रहती है कि पार्लियामेंट को मुझे जवाब देना पड़ेगा, मुझे, अ, क्या बोलते हैं, इस देश के पार्लियामेंट को जवाब देना पड़ेगा, इस देश की राजनीति को जवाब देना पड़ेगा, इस देश की जनता को जवाब देना पड़ेगा। उसके पास से थोड़ी टेंशन उसे कम होती है, वो नहीं देती। कुछ कुछ मुद्दों में जाकर उसे जवाब देना पड़ता है, जब मुद्दे बहुत बड़े हो जाते हैं तब जाके जवाब बनता है, बट जनरल सेंस में नहीं बनता। आपको हर चीज़ का जवाब जनता को नहीं देने की ज़रूरत। लेकिन हमारा पैसा लग रहा है तब हमें जवाब चाहिए नहीं चाहिए, हमें जवाब चाहिए होगा, लेकिन ऐसा इस केस में नहीं होता, इसका डीमेरिट है। थर्ड क्या है, the government being the sole shareholder, government अब अकेली शेयर होल्डर है। The management and administrator rest in the hands of government. भैया अगर गवर्नमेंट के हाथ में ना सौ परसेंट शेयर हैं तो सारी चीज़ें समझ लो गवर्नमेंट के हाथ में है, सारी चीज़ें गवर्नमेंट के हाथ में है। The main purpose of government company registered like the other company is defeated. और गवर्नमेंट कंपनी का जो क्या होता है मेन पर्पस ही यहाँ पर डिफीट हो जाता है। मतलब कि सब लोगों की चलनी चाहिए, अगर वो कुछ गलत कर रही है तो उसको बताना चाहिए कि आप लोग गलत कर रहे हो, ठीक है, आ, उसको सही रास्ते पर ले जाना चाहिए। बट गवर्नमेंट बोलती है देख सारी चीज़ मेरे हाथ में है, जैसा मेरा मन करेगा वैसा होगा, तो you don't have to tell me कि भाई मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि सारा मैनेजमेंट उसके हाथ में। तो गवर्नमेंट अपनी मर्जी भी चला सकती है, अपना डोमिनेशन भी गवर्नमेंट दिखा सकती है, गवर्नमेंट अपना डोमिनेशन भी दिखा सकती है बच्चों। क्लियर है? तो बच्चों आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, ठीक है। हम लोग आ, क्या बोलते हैं, हमारा public sector आ, का तीन जो ऑर्गेनाइजेशंस थी, departmental undertaking, statutory corporation, government companies, उसको कवर अप कर चुके हैं। और हमारे नेक्स्ट लेक्चर यानी कि लेक्चर नंबर थ्री में हम लोग इस चैप्टर में थोड़ी सी छोटी छोटी बातें बची हैं वो भी कवर अप करके इस चैप्टर को फिनिश कर देंगे। तब तक के लिए bye bye, tata, take care everyone. And याद रखना आपको ये नोट्स हमारे science and fun के ऐप से डाउनलोड कर सकते हो आप, आपको वहाँ पर ही अवेलेबल मिल जाएंगे। तो ओके बाय बाय बच्चों, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा ताकि आपके फ्रेंड्स को भी एक क्वालिटी एजुकेशन मिल सके। Okay bye bye.